हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय के सेकंड चैप्टर अम्ल, क्षारक एवं लवण की शुरुआत कर रहे हैं। ये चैप्टर काफ़ी बड़ा है, इस कारण इस चैप्टर को हम दो पार्ट में कवर करेंगे। आज हमारा पार्ट वन है, जिसमें हम लगभग आधे चैप्टर को कवर कर लेंगे। साथ ही सेकंड पार्ट में हम इस पूरे चैप्टर की व्याख्या अच्छे से कर लेंगे। तो चलिए हम क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अम्ल के बारे में कि अम्ल क्या होते हैं और अम्ल की विशेषताएं क्या होती है। तो अम्ल की सबसे पहली विशेषता है, ये स्वाद में खट्टे होते हैं। कैसे होते हैं? ये स्वाद में खट्टे होते हैं, ठीक उसी तरह जैसे स्वाद में इमली खट्टी होती है। आप सबने इमली खाई भी होगी, तो इमली का जो खट्टेपन का स्वाद है वो उसके अम्लीय गुण के कारण ही आता है, क्योंकि इमली में टॉर्टरिक अम्ल पाया जाता है। दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता है, ये नीले लिटमस को लाल में बदल देते हैं। यानी जब नीले लिटमस पत्र को अम्लीय विलयन में डुबोया जाता है तो यह नीले लिटमस को लाल रंग में बदल देते हैं। जैसे चित्र में आपको दिख रहा होगा, ये पहला वाला जो चित्र है जिसमें एक नीले लिटमस को एक विलयन में डुबोया गया है और ये कैसा विलयन है? अम्लीय विलयन है, जिसके कारण यह नीले लिटमस का रंग लाल में बदल गया है। ठीक है, तो अम्ल नीले लिटमस को लाल में बदल देते हैं। वही तीसरी विशेषता है, ये जलीय विलयन में H प्लस यानी हाइड्रोजन आयन देते हैं। यानी जब अम्ल को जलीय विलयन में क्या की जाती है, विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, तो उस दौरान ये हाइड्रोजन आयन देते हैं या H प्लस आयन मुक्त करते हैं। इसके बारे में आगे हम और चर्चा करेंगे। अगला बिंदु है, एसिड शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है खट्टा। यानी अम्ल का जो एसिड शब्द है वो लैटिन भाषा से लिया गया है और जिसका अर्थ क्या होता है, खट्टा होता है। आगे हम बात करें प्रबल अम्ल, यानी कि किसी अम्लीय विलयन में जो हाइड्रोजन आयन है उस हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के आधार पर अम्लीय विलयन को दो भागों में बांटा जाता है, एक प्रबल अम्ल और एक दुर्बल अम्ल। प्रबल अम्ल का मतलब है कि जिसमें हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता अधिक होती है और दुर्बल अम्ल का मतलब है जिसमें H प्लस यानी हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता कम होती है। तो अगर हम प्रबल अम्ल के उदाहरणों की बात करें तो जैसे HCl, HCl मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, दूसरा है H2SO4 यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल, तीसरा है HNO3 यानी कि नाइट्रिक अम्ल। ये तीनों प्रबल अम्ल के अंतर्गत गिने जाते हैं।
वही हम दुर्बल अम्ल की बात करें तो पहला है C H three C double O H, जिसे एसिटिक अम्ल कहा जाता है। दूसरा है लैक्टिक अम्ल और तीसरा है ऑक्जेलिक अम्ल। इन अम्लों में H प्लस आयनों की जो सांद्रता होती है वो कम होती है, इसी कारण इन्हें दुर्बल अम्ल की श्रेणी में रखा जाता है। फिर हम बात करें किसी विलयन में अम्ल की मात्रा के आधार पर विलयन को या उस अम्लीय विलयन को दो भागों में बांटा जाता है, एक सांद्र अम्ल और एक तनु अम्ल। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, सांद्र, सांद्र अम्ल का मतलब है कि जिसमें अम्ल अधिक मात्रा में होता है किंतु जल कम मात्रा में होता है। जब अम्ल की मात्रा अधिक हो और जल की मात्रा क्या हो, कम हो, तो फिर ऐसे विलयन को सांद्र अम्ल कहा जाता है। वही तनु अम्ल का मतलब है जिसमें अम्ल कम मात्रा में हो और जल क्या हो, अधिक मात्रा में हो, तो फिर ऐसे विलयन को हम तनु अम्ल के नाम से जानते हैं। तो ये अम्ल के बारे में कुछ सामान्य जानकारी थी जिसमें हमने अम्ल की विशेषता देखी, प्रबल अम्ल क्या होते हैं, दुर्बल अम्ल क्या होते हैं जो H प्लस आयनों की सांद्रता के आधार पर बांटे गए हैं, और दूसरा सांद्र अम्ल और तनु अम्ल जो किसी विलयन में अम्ल की मात्रा के आधार पर बांटे गए हैं। आगे हम बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं कुछ प्राकृतिक अम्ल, यानी अपने आसपास प्रकृति में भी या हम अपने दैनिक जीवन में हम कई सारे ऐसे पदार्थों का उपयोग करते हैं जिनमें अम्ल पाया जाता है। जैसे सबसे प्रमुख है सिरका। सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा अम्ल? एसिटिक अम्ल पाया जाता है। दूसरा है संतरा। संतरा में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा? सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। वही बात करें इमली की, तो इमली में टॉर्ट्रिक अम्ल पाया जाता है। टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। वही खट्टे दूध की बात करें तो इसमें लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। नींबू में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। सिट्टी के डंक में मेथनोइक अम्ल या कहीं कहीं आपको फॉर्मिक अम्ल भी मिलेगा। दोनों ही सही है क्योंकि आपकी जो बुक्स है उसमें मेथनोइक अम्ल लिखा हुआ है, लेकिन कई सारी किताबों में आपको फॉर्मिक अम्ल के नाम से भी मिलेगा। दोनों ही सही है, ठीक है, क्योंकि मेथनोइक अम्ल का ही दूसरा नाम फॉर्मिक अम्ल है। इसके बाद नेटल का डंक, तो इसमें भी कौन सा पाया जाता है? मेथनोइक अम्ल अथवा फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। यानी कि आप अपनी दिनचर्या की जिंदगी में जो खट्टी चीज़ों वाली, खट्टे स्वाद वाली चीज़ों का सेवन करते हो, उन सभी खट्टे स्वाद वाली चीज़ों में अम्ल पाया जाता है, ठीक है। और चींटी और नेटल जब हमारे हाथों या कहीं शरीर पर काटती है तो हमें जलन का अनुभव होता है। वो जलन का अनुभव हमें उसी मेथनोइक अम्ल अथवा फॉर्मिक अम्ल के कारण होता है। आया समझ में? तो ये अम्ल के बारे में कुछ और जानकारी थी। आगे हम बात करें वो है क्षारक की।
तो सारक की सबसे पहली विशेषता है, ये स्वाद में कड़वे होते हैं। कैसे होते हैं? स्वाद में कड़वे होते हैं। जैसे कभी कभार आपने अगर साबुन को चखा हो या साबुन का अपनी जीभ से स्पर्श किया हो तो आपको कड़वेपन का एहसास होता है, क्योंकि साबुन एक प्रकार का क्षारकीय पदार्थ है। अतः ये स्वाद में कैसे होते हैं? ये स्वाद में कड़वे होते हैं। दूसरी विशेषता है, यह लाल लिटमस को नीले में बदल देते हैं। कौन से लिटमस को? ये लाल लिटमस पत्र को नीले में बदल देते हैं। जैसे आपको सेकंड चित्र दिख रहा होगा, ये वाला, इसमें देखें एक लाल रंग के लिटमस को जब क्षारीय विलयन में डुबोया गया है तो उसका रंग कैसा हो रहा है? उसका रंग नीला हो रहा है। तो सारक होते हैं वो लाल लिटमस को नीले में बदल देते हैं। तीसरा है, ये जलीय विलयन में OH माइनस यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं। यही अम्ल कौन सा आयन दे रहे थे? हाइड्रोजन आयन या H प्लस आयन। वही सारक हाइड्रोक्साइड आयन यानी OH माइनस आयन जलीय विलयन में देते हैं। ठीक है, फिर वही प्रबल सारक यानी किसी विलयन में या जो क्षारकीय विलयन है उसमें हाइड्रोक्साइड आयनों की सांद्रता के आधार पर सारक को दो भागों में बांटा जाता है, एक प्रबल सारक और एक दुर्बल सारक। जिनमें हाइड्रोक्साइड आयनों की सांद्रता अधिक होगी उसे हम प्रबल सारक कहेंगे, और जिस विलयन में OH माइनस यानी हाइड्रोक्साइड आयनों की सांद्रता कम होगी उन्हें हम दुर्बल सारक कहेंगे। तो प्रबल सारक की श्रेणी में सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को शामिल किया जाता है। वही दुर्बल सारक की श्रेणी में अमोनियम हाइड्रोक्साइड को शामिल किया जाता है। ठीक है, इसी तरह आप सांद्र सारक और तनु सारक भी कह सकते हैं। सांद्र सारक का मतलब है कि जिसमें सारक की मात्रा अधिक होगी और जल कम होगा। वही तनु सारक का मतलब है जिसमें सारक की मात्रा कम होगी और जल क्या होगा, अधिक होगा। ठीक है, आगे हम बात कर रहे हैं वो है सार। अब देखो यहाँ पर सारक लिखा गया है और यहाँ पर सार लिखा गया है, दोनों में फर्क है। देखो सारक को इंग्लिश में बेस कहा गया है और सार को एल्काइल कहा गया है या एल्कली कहा गया है। ठीक है, तो सार क्या होते हैं? जल में घुलनशील सारक को ही सार कहते हैं। मतलब जो सारक जल में घुलनशील होते हैं उन्हें ही सार कहा जाता है। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ये सारक तो है ही है, लेकिन ये जलीय विलयन में भी घुलनशील है, यानी जल में क्या है, घुलनशील है, इसी कारण इन्हें सार भी कहा जाता है। आया समझ में? चलिए अगला है लवण। तो लवण क्या होते हैं? जब अम्ल और सारक आपस में अभिक्रिया करते हैं तो इन दोनों की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप लवण का निर्माण होता है। ठीक है, यानी अम्ल और सारक के मिलने से किसका निर्माण होता है? लवण का निर्माण होता है। जैसे कुछ लवण के उदाहरणों की बात करें तो NaCl यानी सोडियम क्लोराइड, जिसे आप साधारण नमक कहते हैं, उसी तरह पोटेशियम क्लोराइड, ये लवण के क्या है, उदाहरण है। और लवण किसके मिल, मिलने से बनता है? अम्ल व क्षारक के परस्पर अभिक्रिया से लवण का निर्माण होता है। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या पढ़ा? हमने अम्ल पढ़ा, क्षारक पढ़ा और लवण पढ़ा। आगे हम बात कर रहे हैं वो है सूचक के बारे में, इंडिकेटर्स। मतलब हम कैसे पता करेंगे कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारक है अथवा वो उदासीन विलयन है, इसकी पहचान हम कैसे करेंगे। तो उनकी पहचान करने के लिए हम कुछ सूचक का उपयोग करते हैं जो हमें ये क्या करते हैं, जो हमें यह जानकारी देते हैं कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। तो फिर ऐसे सूचक को हम क्या कहते हैं, इंडिकेटर्स अथवा सूचक कहते हैं उन पदार्थों को। तो देखें, सूचक किसी दिए गए विलयन में अम्ल या क्षारक की उपस्थिति दर्शाते हैं। यानी किसी विलयन में अम्ल मौजूद है अथवा क्षारीय विलयन मौजूद है, उसकी जानकारी हमें कौन देते हैं, सूचक देते हैं। इनका रंग या गंध अम्लीय या क्षारक माध्यम में बदल जाता है। यानी ये सूचक है, ये रंग अथवा गंध में परिवर्तन के आधार पर हमें ये जानकारी देते हैं कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। ठीक है, यानी इन सूचकों को जब हम अम्लीय अथवा क्षारीय माध्यम में क्या करते हैं, इनको डालते हैं या फिर इनका उपयोग इन विलयन में हम करते हैं, तो इनके रंग अथवा गंध में क्या हो जाता है, बदलाव हो जाता है, जिसके जरिए हमें ये जानकारी मिलती है कि वो विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। अगर हम सूचक के प्रकार की बात करें तो सूचक सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्राकृतिक सूचक, दूसरा कृत्रिम सूचक और तीसरा गंधीय सूचक। अगर हम प्राकृतिक सूचक की बात करें तो ये पौधों में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? प्रकृति में पौधों में पाए जाते हैं। जैसे कुछ प्राकृतिक सूचकों के नाम है लिटमस, लाल पत्ता गोभी, हाइड्रेजिया पौधे के फूल और हल्दी। ये कुछ प्राकृतिक सूचक है जिनकी मदद से हम अम्लीय अथवा क्षारीय विलयन की पहचान कर सकते हैं। दूसरे हैं कृत्रिम अथवा संश्लेषित सूचक, मतलब जिनका निर्माण प्रयोगशाला में रासायनिक पदार्थ के रूप में किया जाता है। तो ये एक प्रकार के क्या है, रासायनिक पदार्थ है। जैसे मेथिल ऑरेंज और फिनॉल, फिनोल्फथेलिन, ये क्या है, ये कृत्रिम सूचक है। तीसरा है गंधीय सूचक। गंधीय सूचक क्या होते हैं? इन पदार्थों की गंध अम्लीय या क्षारक माध्यम में बदल जाती है। मतलब गंधीय सूचक वे सूचक है जो अपनी गंध में परिवर्तन के आधार पर हमें क्या देते हैं, अम्लीय अथवा क्षारीय विलयन के बारे में जानकारी देते हैं। जैसे प्याज और लौंग का तेल, ये क्या है, ये गंधीय सूचक है।
तो हमने क्या पढ़ा? हमने सूचक क्या होते हैं और सूचक के प्रकार के बारे में जानकारी प्राप्त की है। आगे हम देख रहे हैं इन सूचकों के अनुप्रयोग, मतलब इन सूचकों का प्रयोग करके हम किस प्रकार पता लगा सकते हैं कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। तो चलिए हम बात करते हैं इनके अनुप्रयोगों की। तो हमने एक सारणी बनाई है जिसमें एक भाग में हमने सूचक लिखा है, दूसरे भाग में हमने उनके रंग अथवा गंध में परिवर्तन किसके साथ, अम्ल के साथ, और तीसरे भाग में हमने रंग अथवा गंध में परिवर्तन किसके साथ, क्षार के साथ। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं प्राकृतिक सूचक की। तो प्राकृतिक सूचक में अगर हम लिटमस पत्र की बात करें तो लिटमस अम्लीय विलयन के साथ लाल रंग प्रदर्शित करते हैं, यानी जब नीले लिटमस को अम्लीय विलयन में डुबोया जाता है तो वो लाल रंग में बदल जाते हैं। तो अगर कोई लिटमस पत्र नीले से लाल में बदल रहा है, मतलब वो विलयन कौन सा है, अम्लीय विलयन है। वही क्षार के साथ ये नीला रंग प्रदर्शित करते हैं, मतलब जब एक लाल लिटमस को क्षारीय विलयन में डुबोया जाता है तो वो लाल से नीले रंग में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, दूसरा है लाल पत्ता गोभी का रस, मतलब हम लाल पत्ता गोभी के रस से कैसे पता कर सकते हैं कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। तो जो लाल पत्ता गोभी का रस है वो भी अम्लीय विलयन के साथ लाल रंग प्रदर्शित करता है, वही क्षारीय विलयन के साथ यह हरा रंग प्रदर्शित करता है। तीसरा है हल्दी। तो हल्दी अम्लीय विलयन के साथ किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं दर्शाती, मतलब हल्दी के रंग में कोई बदलाव नहीं होता। वही क्षारीय विलयन के साथ हल्दी का रंग बदलकर कैसा हो जाता है, हल्दी का रंग बदलकर लाल हो जाता है। ठीक है, चौथा है हाइड्रेजिया के फूल का रस। तो यह अम्लीय विलयन के साथ नीला रंग प्रदर्शित करता है, वही क्षारीय विलयन के साथ यह गुलाबी रंग प्रदर्शित करता है। तो हमने प्राकृतिक सूचक के बारे में पढ़ लिया है, जो अम्ल और क्षारक के साथ अलग-अलग रंग क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, और इन हुए रंग में परिवर्तन के आधार पर हम किसी विलयन के अम्लीय अथवा क्षारीय होने की पहचान बता सकते हैं। दूसरा है कृत्रिम सूचक। कृत्रिम सूचक में पहला है फिनोल्फथेलिन। ठीक है, जो फिनोल्फथेलिन है वो अम्लीय विलयन के साथ रंगहीन होते हैं, वही क्षारीय विलयन के साथ ये गुलाबी रंग प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अगला है मेथिल ऑरेंज। मेथिल ऑरेंज अम्लीय विलयन के साथ लाल रंग तथा क्षारीय विलयन के साथ पीला रंग प्रदर्शित करते हैं। ये कृत्रिम सूचक हमने पढ़ लिया। आगे हम बात कर रहे हैं गंधीय सूचक की।
तो गंधीय सूचक में पहला है प्याज का रस। तो जो प्याज का रस है वो अम्लीय विलयन के साथ तीक्ष्ण गंध प्रदान करता है, यानी बहुत ही तीखी गंध क्या करता है, बहुत ही तीखी गंध हमें प्रोवाइड करवाता है। यानी अगर कि प्याज के रस को हम किसी विलयन में डाल दें और अगर वो अम्लीय है तो बहुत ज़्यादा तीक्ष्ण गंध क्या होगी, फैलेगी। वही क्षारीय विलयन के साथ ये किसी भी प्रकार की गंध उत्पन्न नहीं करते हैं। ठीक है, आगे है वेनिला। तो वेनिला की गंध अम्लीय विलयन के साथ समान बनी रहती है, यानी जैसी उसकी वास्तविक गंध होती है वैसी की वैसी बनी रहती है। ठीक है, वही क्षारीय विलयन के साथ ये किसी भी प्रकार की गंध हमें नहीं प्रदान करते। अगला है लौंग का तेल। तो जो लौंग का तेल है उसकी गंध अम्लीय विलयन के साथ समान बनी रहती है, वही क्षारीय विलयन के साथ ये किसी भी प्रकार की गंध हमें नहीं प्रदान करते। तो इस प्रकार हमने सूचकों के अनुप्रयोगों में बारे में देखा कि किस प्रकार ये सूचक अम्लीय और क्षारीय विलयन के साथ अलग-अलग प्रभाव दर्शाते हैं और इन प्रभावों के आधार पर या इन परिवर्तनों के आधार पर हम ये बता सकते हैं कि कोई विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक आपको समझ में आया होगा। आगे हम बात कर रहे हैं वो है अम्ल व क्षारों के रासायनिक गुणधर्म। अम्ल और क्षारों के रासायनिक गुणधर्म। सबसे पहला हम पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं धातुओं के साथ अभिक्रिया, यानी अम्ल और क्षारक धातु के साथ अभिक्रिया करके किस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित करते हैं। तो जब अम्ल की धातु के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो लवण और हाइड्रोजन का निर्माण होता है, यानी अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। जैसे उदाहरण की बात करें तो जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया जिंक धातु के साथ कराई गई है तो लवण के रूप में जिंक क्लोराइड तथा हाइड्रोजन गैस क्या होती है, बाहर निकलती है। जो ये बाहर की तरफ आपको तीर का निशान दर्शा रहा है, ये ये बता रहा है कि इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। ठीक है, ठीक उसी तरह जब क्षारक की अभिक्रिया धातु के साथ कराई जाती है तो उस स्थिति में भी लवण का निर्माण होता है और हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। ठीक है, उदाहरण की बात करें जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया जब जिंक धातु के साथ कराई जाती है तो लवण के रूप में सोडियम जिंकेट और हाइड्रोजन गैस का क्या होता है, उत्सर्जन होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी अम्ल अथवा क्षारक की किसी भी धातु के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो हमेशा लवण का निर्माण होता है और हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। ठीक है, ये बात हमेशा आपको ध्यान रखनी है। आगे हम देख रहे हैं वो है पॉप टेस्ट। पॉप टेस्ट का मतलब है कि जब अम्ल और क्षारक की धातु के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो हम कह रहे हैं कि हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। अब इस बात की हम पुष्टि कैसे करेंगे, यानी हम ये कैसे पता लगाएंगे कि वास्तव में बाहर निकलने वाली गैस हाइड्रोजन गैस ही है। तो इस हाइड्रोजन गैस की जांच करने के लिए हम पॉप टेस्ट करते हैं। अब इस पॉप टेस्ट में होता क्या है, देखो, हाइड्रोजन गैस से निहित परख नली के पास जब एक जलती हुई मोमबत्ती लाई जाती है तो पॉप की ध्वनि उत्पन्न होती है। पॉप की ध्वनि का मतलब है पट पट की ध्वनि क्या होती है, सुनाई देती है। इस टेस्ट को हाइड्रोजन की उपस्थिति दर्शाने के लिए प्रयोग करते हैं। यानी अगर हाइड्रोजन बाहर निकल रही होगी तो जलती हुई मोमबत्ती पट पट की क्या करेगी, आवाज उत्पन्न करेगी। जैसे आपको मैं चित्र समझाऊं, देखो यहाँ पर हमने एक परख नली ली है। परख नली में हमने एक तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी क्या लिया है, एच टू एस ओ फोर, जो कि एक प्रकार का क्या है, अम्ल है। और हमने क्या लिया है, दानेदार जिंक के टुकड़े। जिंक क्या है, एक धातु है। तो जब अम्ल और धातु की अभिक्रिया होगी तो लवण क्या बनेगा, यहाँ पर जिंक क्लोराइड लवण बनेगा। ठीक है, तो हमने क्या किया, यहाँ से निकलने वाली हाइड्रोजन गैस की जांच करने के लिए यहाँ पर एक क्या लगाया, एक कॉर्क लगाया या एक ढक्कन लगाया और यहाँ की सहायता से एक नली लगाई। ठीक है, जब इस नली से होकर हाइड्रोजन गैस गुजरती है तो हमने इसे एक साबुन के विलयन में क्या की, प्रवाहित किया है। साबुन के विलयन से जब हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है बुलबुलों के रूप में, और निकलने वाले बुलबुलों के पास में जब हमने मोमबत्ती लाई है, ठीक है, तो मोमबत्ती क्या होती है, मोमबत्ती के साथ जो हाइड्रोजन गैस है वो फटफट की ध्वनि के साथ क्या होती है, हाइड्रोजन गैस का दहन होता है। और इस फटफट की ध्वनि की सहायता से हमें यह ज्ञात होता है कि निकलने वाली जो गैस है वो हाइड्रोजन गैस ही उत्पन्न हो रही है। ठीक है, तो आपको अगर पूछा जाए कि पॉप टेस्ट क्या होता है, तो अम्ल व क्षारक की जब धातु के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो इस दौरान जो हाइड्रोजन गैस निकलती है उस हाइड्रोजन गैस की जांच करने के लिए जो हम प्रयोग काम में लेते हैं, ठीक है, जिस प्रयोग की सहायता से हम यह स्पष्ट करते हैं कि इस अभिक्रिया में निकलने वाली जो गैस है वो हाइड्रोजन गैस ही है। इस प्रयोग को हम पॉप टेस्ट के नाम से जानते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये बात आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आगे हम बात कर रहे हैं वो है अम्ल व क्षारक की धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया, कि अम्ल और क्षारक धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया किस प्रकार करते हैं और किन उत्पादों का निर्माण करते हैं। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो क्षार अथवा क्षारक है वो कभी भी धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया नहीं करते। ये आपको हमेशा बात ध्यान रखनी है। कई बार पूछा जाएगा परीक्षा में, आपको एक अभिक्रिया दी होगी जिसमें एक क्षारक दिया होगा और एक धातु कार्बोनेट दिया होगा और बताना होगा कि इसका उत्पाद क्या है, तो आप लिखोगे कि ऐसी अभिक्रिया संभव नहीं है, क्योंकि क्षारक अथवा क्षार कभी भी धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ किसी भी प्रकार की अभिक्रिया नहीं करते हैं। केवल अम्ल ही धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करते हैं। तो जब अम्ल धातु कार्बोनेट अथवा धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण बनाते हैं, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण करते हैं। ठीक है, किसका निर्माण करते हैं? लवण का, जल का और CO2 का, चाहे वो धातु कार्बोनेट हो अथवा धातु बाइकार्बोनेट हो, दोनों ही स्थितियों में अम्ल लवण का, जल का और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करते हैं। जैसे अभिक्रिया लिखी हुई है कि जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया सोडियम कार्बोनेट के साथ कराई जाती है तो लवण क्या बन रहा है? सोडियम क्लोराइड, फिर कार्बन डाइऑक्साइड और जल। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। इसी तरह जब अम्ल की अभिक्रिया धातु बाइकार्बोनेट के साथ कराई जाती है, इस स्थिति में भी लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण होता है। जैसे उदाहरण के लिए जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ कराई गई है तो इस स्थिति में लवण के रूप में सोडियम क्लोराइड, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण हुआ है। आया समझ में? तो ये बात भी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। यहाँ पर विशेष ध्यान देने योग्य बिंदु यही है कि जो क्षारक अथवा क्षार है वो कभी भी धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ किसी भी प्रकार की अभिक्रिया नहीं करते हैं। आगे हम बात करें तो वो है चूने के पानी का टेस्ट। मतलब इन दोनों अभिक्रियाओं में जब अम्ल की धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया हो रही है तो हमने देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो रही है, बन रही है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन हो रहा है। अब हम ये कैसे जांच करेंगे कि जो निकलने वाली गैस है वो कार्बन डाइऑक्साइड ही है, ये हम कैसे पता लगाएंगे? तो इसके लिए हम एक चूने के पानी का क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो उत्पादित कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी से प्रवाहित करने पर चूने का पानी दूधिया हो जाता है। कैसा हो जाता है? चूने का पानी दूधिया हो जाता है। यानी इन दोनों अभिक्रियाओं से जो भी हमने पिछले पढ़ी थी ये वाली अभिक्रिया, अगर ये दोनों अभिक्रिया, इन दोनों अभिक्रियाओं में अगर कार्बन डाइऑक्साइड वास्तव में निकल रही है, हमें इसकी जांच करनी है, तो हम यहाँ से निकलने वाली कार्बन डाइऑक्साइड को जब चूने के पानी से प्रवाहित करते हैं तो चूने के पानी का रंग बदलकर कैसा हो जाता है, दूधिया रंग हो जाता है। देखो यहाँ पर अभिक्रिया लिखी हुई है, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड से कराई गई है, मतलब जब चूने के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड को प्रवाहित किया जाता है तो कैल्शियम कार्बोनेट के सफेद अवक्षेप का निर्माण हुआ है, साथ ही जल का निर्माण हुआ है। ठीक है, और जब इस कैल्शियम कार्बोनेट के सफेद अवक्षेप से हम फिर से कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करते हैं, ठीक है, तो इस स्थिति में जल में घुलनशील कैल्शियम बाइकार्बोनेट का क्या होता है, निर्माण होता है। और ये कैसा होता है, ये जल में घुलनशील है, साथ ही इसका रंग कैसा हो जाता है, दूधिया रंग हो जाता है। इससे हमें यह पता चलता है कि जब अम्ल की धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट से अभिक्रिया कराई जाती है तो इस दौरान वास्तव में कार्बन डाइऑक्साइड ही गैस क्या होती है, उत्सर्जित होती है। आया समझ में? वही हम पीछे जब हमने अम्ल और क्षारक की धातु के साथ अभिक्रिया की थी तो वहां पर निकलने वाली हाइड्रोजन गैस की जांच के लिए हमने पॉप टेस्ट किया था। पॉप टेस्ट की मदद से हम यह पता लगा रहे थे कि वास्तव में अम्ल और क्षारक की धातु के साथ अभिक्रिया होने पर हाइड्रोजन गैस का ही उत्सर्जन होता है। वही जब अम्ल की धातु कार्बोनेट और धातु बाइकार्बोनेट की अभिक्रिया होने पर कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है, इसकी जांच के लिए हम चूने के पानी का क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। यानी जब चूने के पानी से कार्बन डाइऑक्साइड को प्रवाहित किया जाता है तो चूने के पानी का रंग बदलकर कैसा हो जाता है, दूधिया हो जाता है, जो हमें यह दर्शाता है कि इन अभिक्रियाओं में वास्तव में कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन हो रहा है। ठीक है, आगे हम बात कर रहे हैं वो है जो अभी हमने ये चूने के पानी का जो टेस्ट किया था उस टेस्ट का चित्र है। ठीक है, ये टेस्ट का चित्र आपको ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है, वही लिखा गया है। देखो, सोडियम कार्बोनेट का विलयन है, परख नली में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिया गया है और यहाँ पर क्या हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन हो रहा है। तो जब यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन हो रही है तो ऐसी स्थिति में, ठीक है, ऐसी स्थिति में जब इस कार्बन डाइऑक्साइड को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विलयन से क्या किया जाता है, प्रवाहित किया जाता है, तो इसका रंग बदल के कैसा हो जाता है, दूधिया हो जाता है। ठीक है, जो हमें यह दर्शाता है कि वास्तव में इस अभिक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड का ही निर्माण हुआ है। आगे हम बात कर रहे हैं वो है अम्ल व क्षारक की परस्पर अभिक्रिया। यानी जब अम्ल और क्षारक दोनों आपस में अभिक्रिया करते हैं तो किसका निर्माण होता है। तो जब अम्ल और क्षारक आपस में एक दूसरे से अभिक्रिया करते हैं तो लवण और जल का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? अम्ल और क्षारक की परस्पर अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण और जल का निर्माण होता है। ठीक है, आगे है उदासीनीकरण अभिक्रिया। उदासीनीकरण अभिक्रिया अब ये क्या होती है? जब अम्ल द्वारा क्षारक का प्रेक्षित प्रभाव तथा क्षारक द्वारा अम्ल का प्रभाव समाप्त हो जाता है तो परिणाम स्वरूप लवण और जल प्राप्त होते हैं, तो उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है। मतलब जब अम्ल और क्षारक की आपस में अभिक्रिया कराई जाती है तो अम्ल क्षारक के प्रभाव को नष्ट कर देते हैं तथा क्षारक अम्ल के प्रभाव को नष्ट कर देते हैं, और जिसके परिणाम स्वरूप किसका निर्माण होता है? उदासीन लवण और जल का निर्माण होता है। इसी कारण इस अभिक्रिया को क्या नाम दिया जाता है? उदासीनीकरण अभिक्रिया नाम दिया जाता है, क्योंकि जो लवण है वो उदासीन होता है। ठीक है, उसमें न तो अम्ल का कोई गुण होता है और न ही क्षारक का गुण होता है। इसी कारण इस होने वाली अभिक्रिया को भी उदासीनीकरण अभिक्रिया कहा जाता है। आया समझ में कि जब अम्ल और क्षारक की परस्पर अभिक्रिया कराई जाती है तो अम्ल क्षारक के गुण धर्म को नष्ट कर देते हैं और क्षारक अम्ल के गुणों को समाप्त कर देते हैं या उन्हें नष्ट कर देते हैं, तथा अभिक्रिया के फलस्वरूप उदासीन लवण और जल का निर्माण होता है। और इसी उदासीन लवण के निर्माण के कारण इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहा जाता है। जैसे जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि क्षार है की अभिक्रिया अम्ल के साथ, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ कराई जाती है तो लवण के रूप में सोडियम क्लोराइड, जिसे हम साधारण नमक कहते हैं, और जल का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जो सोडियम क्लोराइड है वो क्या है? लवण है, और ये कैसा है? उदासीन है। इस कारण इस अभिक्रिया को उदासीन अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है। अब हम लवण के प्रकार की बात करें तो लवण को साधारणतः इस होने वाली अभिक्रिया के आधार पर चार भागों में बांटा जाता है। कितने भागों में? चार भागों में। कौन कौन सा? पहला है अम्लीय लवण। कौन सा? अम्लीय लवण। दूसरा क्षारीय लवण। कौन सा? क्षारीय लवण। तीसरा उदासीन लवण। ठीक है, ये सामान्यतः तीन ही प्रकार है, लेकिन कभी कभार एक अन्य प्रकार के रूप में भी इसे जोड़ा जाता है। ठीक है, जिसमें अम्ल क्षारीय लवण भी कहा जाता है, जिसमें अम्ल और क्षार की दोनों की थोड़ी थोड़ी हल्की मात्रा मौजूद होती है। लेकिन यहाँ पर आपके तीन ही दिए हुए हैं तो हम तीन की चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप तीन लिख लें। हालांकि चौथा भी होता है कभी कभार अम्ल क्षारीय लवण, जिसमें थोड़ी अम्ल की मात्रा मौजूद होती है और थोड़ी क्षार की।
तो वो आपके सिलेबस में नहीं दिया गया है, इस वजह से हम यहाँ पर केवल तीन ही लवण के प्रकार की बात कर रहे हैं। देखो, पहला अम्लीय लवण। अम्लीय लवण का मतलब क्या है कि जब अम्ल प्रबल होगा और क्षारक कैसा होगा, दुर्बल होगा, तो उनकी अभिक्रिया से जो लवण बनेगा उसमें कुछ अम्लीय गुणधर्म होंगे, इसी कारण उसे क्या कहेंगे, अम्लीय लवण कहेंगे। और साथ ही किसका निर्माण होगा, जल का। अब यहाँ पर हमने इसे अम्लीय लवण क्यों कहा, क्योंकि यहाँ पर अम्ल कैसा था, प्रबल था। जब अम्ल प्रबल है और क्षारक दुर्बल है तो जो दुर्बल क्षारक है वो अम्ल के प्रभाव को पूर्ण रूप से समाप्त नहीं कर पाएगा, तो बनने वाला जो लवण है वो अम्ल के कुछ गुणधर्म को प्रदर्शित करेगा। इस कारण से इसे क्या कहा जाता है, अम्लीय लवण कहा जाता है। वही दूसरे उदाहरण की बात करें तो जब अम्ल दुर्बल है और क्षारक कैसा है, प्रबल है, तो ऐसी स्थिति में दुर्बल अम्ल प्रबल क्षारक के सभी प्रभाव को समाप्त नहीं कर पाएगा। इस कारण से बनने वाला जो लवण है वो क्षारक के कुछ गुणधर्मों को प्रदर्शित करेगा, इसी कारण उसे क्षारीय लवण के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तीसरा है जब प्रबल अम्ल और प्रबल क्षारक दोनों ही समान श्रेणी के हो तो ऐसी स्थिति में वो एक दूसरे के प्रभाव को पूर्णतः समाप्त कर देंगे और बनने वाला जो लवण है वो कैसा होगा, उदासीन लवण होगा। ठीक है, ठीक इसी तरह अगर दुर्बल अम्ल है और दुर्बल क्षारक है, ऐसी स्थिति में भी दोनों एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देंगे और बनने वाला जो लवण है वो कैसा होगा, उदासीन लवण होगा और साथ ही क्या बनेगा, जल बनेगा। तो इस प्रकार लवण को भी हम तीन भागों में बांट सकते हैं, एक अम्लीय लवण, दूसरा क्षारीय लवण और तीसरा उदासीन लवण। अम्लीय लवण का मतलब क्या है, प्रबल अम्ल प्लस दुर्बल क्षारक। क्षारीय लवण का मतलब क्या है, प्रबल क्षारक प्लस दुर्बल अम्ल। और उदासीन लवण का मतलब है प्रबल अम्ल प्लस प्रबल क्षारक या फिर दुर्बल अम्ल प्लस दुर्बल क्षारक। ठीक है, तो ये हमने लवण और उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर ली है। उम्मीद करता हूं ये बात भी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आगे हम बात कर रहे हैं वो है अम्लों की धात्विक ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया। यानी जब अम्ल धात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो किसका निर्माण होता है। तो जब अम्लों की धात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो लवण बनता है और साथ ही क्या बनता है, जल का निर्माण होता है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि जब अम्ल की धात्विक ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया होती है तो लवण और जल का निर्माण होता है। जैसे उदाहरण के लिए जब कॉपर ऑक्साइड की अभिक्रिया हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ की गई है, ठीक है, सॉरी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ की गई है, तो किसका निर्माण हुआ है? कॉपर क्लोराइड जो कि लवण है, और क्या हुआ है? जल का निर्माण हुआ है। ठीक है, तो कॉपर क्लोराइड के बनने से विलयन का नीला रंग हो जाता है, यानी कि इस अभिक्रिया में जो कॉपर ऑक्साइड का हरा रंग है वो कॉपर क्लोराइड बनने से नीले रंग में क्या हो जाता है? परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, कॉपर ऑक्साइड का जो भूरा या थोड़ा हल्का हरा रंग होता है वो इस अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप नीले रंग में कॉपर क्लोराइड के बनने से बदल जाता है। धात्विक ऑक्साइडों की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है। यह आपको ध्यान रखना है हमेशा कि जो धात्विक ऑक्साइड है वो बन तो रहे हैं अम्लों के साथ अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप, लेकिन उनकी प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय होती है, क्योंकि ये अम्ल के साथ क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, इसी कारण से उनकी प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय हो जाती है। जैसे कुछ उदाहरण की बात करें, जैसे कॉपर ऑक्साइड और मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये क्या है? कुछ धात्विक ऑक्साइड है जो अम्लों के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल का निर्माण करते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं वो है अधात्विक ऑक्साइडों की क्षारों के साथ अभिक्रिया। ध्यान रखें, धात्विक ऑक्साइड क्षारों के साथ अभिक्रिया नहीं करते। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? अधात्विक ऑक्साइड, ठीक है, यानी धात्विक ऑक्साइड अम्लों के साथ अभिक्रिया करते हैं, वही अधात्विक ऑक्साइड क्षारों के साथ अभिक्रिया करते हैं। तो ठीक जी, ठीक जिस प्रकार अम्ल धात्विक ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं, ठीक उसी तरह क्षार भी अधात्विक ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल का निर्माण करते हैं। ठीक है, दोनों समान ही लवण और जल का निर्माण करते हैं। जैसे उदाहरण की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड जो कि अधात्विक ऑक्साइड है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक प्रकार का क्या है, क्षार है। तो जब इन दोनों की अभिक्रिया कराई जाती है तो लवण के रूप में कैल्शियम कार्बोनेट और हमें क्या प्राप्त होता है, जल प्राप्त होता है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो अधात्विक ऑक्साइड है उसकी प्रकृति कैसी होगी, अम्लीय होगी। ठीक है, और ये क्या करते हैं, विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। आया समझ में कि जब यहां पर देखो, यहां पर धात्विक ऑक्साइड की प्रकृति कैसी थी, क्षारीय थी। ठीक है, जबकि यहां पर धात्विक ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय है, वही यहां पर जो अम्लीय ऑक्साइड है उस अम्लीय ऑक्साइड की प्रकृति कैसी है, यहां पर अम्लीय है। ठीक है, और धात्विक ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय है। ये आपको ध्यान रखना है कि जब भी अम्ल और क्षारों की धात्विक और अधात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो हमेशा लवण और जल का निर्माण होता है।
आगे हम बात करें जलीय विलयन में अम्ल और क्षारक कि जो अम्ल और क्षारक है वो जलीय विलयन में किस प्रकार का प्रभाव प्रदर्शित करते हैं। तो जल की उपस्थिति में जो अम्ल है वो H प्लस आयन यानी कि हाइड्रोजन आयन क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं। ठीक है, जैसे यानी यहाँ पर जो H प्लस आयन है वो H3O प्लस मतलब हाइड्रोनियम आयन के रूप में पाए जाते हैं। कैसे? जैसे जब H प्लस आयन की अभिक्रिया जल के साथ होगी तो किसका निर्माण होता है, हाइड्रोनियम आयन का निर्माण होता है। ठीक है, कारण क्या है, जैसे जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया जल के साथ कराई जाएगी तो यहाँ पर देखो हाइड्रोजन पहले से दो मौजूद थे और एक इस अम्ल का जुड़ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, H3 हो जाएगा, और यहाँ पर ऑक्सीजन इसके साथ जुड़ जाएगी तो यहाँ पर H3O प्लस और यहाँ पर क्लोरीन अपना एक जो इलेक्ट्रॉन है वो किसको दे देगा, ऑक्सीजन को, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, Cl माइनस हो जाएगा, क्योंकि जो अम्ल है वो जलीय विलयन में क्या करेंगे, दो भागों में विभक्त हो जाएंगे, एक धनायन और एक ऋणायन। तो धनायन के रूप में ये हाइड्रोनियम आयन उत्पन्न करते हैं। ठीक है, चलिए वही जल की उपस्थिति में जो क्षारक है वो हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं। कौन से आयन, हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं। जैसे जब सोडियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया जल के साथ कराई जाती है तो सोडियम धनात्मक आयन के रूप में तथा हाइड्रोक्साइड आयन ऋणात्मक आयन के रूप में प्राप्त होता है। इसका मतलब क्षारीय विलयन का विघटन होने पर वो क्या दे उत्पन्न करता है, वो हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करता है। जैसे अगला उदाहरण लिखा गया है कि जब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया जल के साथ कराई जाती है तो मैग्नीशियम धनात्मक आयन के रूप में वही हाइड्रोक्साइड आयन ऋणात्मक आयन के रूप में प्राप्त होता है। तो हमने यहाँ से क्या देखा कि जब अम्ल और क्षारक को जलीय विलयन में प्रवाहित किया जाता है या जब अम्ल व क्षारक की जलीय विलयन से अभिक्रिया कराई जाती है तो इस स्थिति में अम्ल हाइड्रोजन आयन मुक्त करते हैं, वही क्षारक हाइड्रोक्साइड आयन मुक्त करते हैं। ठीक है, यह बातें आपको हमेशा ध्यान रखनी है। आगे हम बात कर रहे हैं कि जो सभी क्षारक है वो जल में घुलनशील नहीं होते। ठीक है, सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते। जल में घुलनशील क्षारक को ही क्या कहते हैं, क्षार कहते हैं। यानी ऐसा नहीं है कि प्रकृति में जितने भी क्षारक पाए जा रहे हैं वो सब जल में घुलनशील हो। ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है। जो क्षारक पदार्थ जल में घुलनशील होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, क्षार कहते हैं। अगला बिंदु लिखा गया है कि सभी क्षार क्षारक होते हैं परंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होते। यानी कि सभी क्षार क्षारक हो सकते हैं लेकिन क्षारक क्षार नहीं होते। ठीक है, अगला बिंदु है, जल के साथ अम्ल अथवा क्षारक को मिलाते समय सावधानी बरतनी चाहिए। यानी जब आप जल के साथ अम्ल अथवा क्षारक को मिलाते हो तो इस समय विशेष सावधानी रखने की जरूरत होती है। हमेशा अम्ल अथवा क्षारक को ही जल में मिलाना चाहिए। ये बोल रहा है कि कभी भी जल को अम्ल अथवा क्षारक में नहीं मिलाना चाहिए, बल्कि अम्ल अथवा क्षारक को जल में मिलाते रहना चाहिए। जैसे पहला चित्र दिया गया है, इसमें जल को अम्ल में मिला रहे हैं तो ये क्या है, गलत है, ऐसा करना उचित नहीं है। जबकि दूसरे में जल में अम्ल को मिला रहे हैं तो ये उचित है। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि कभी भी आप अम्ल अथवा क्षारक में बाहर से जल नहीं मिलाओगे, ठीक है। हम हमेशा जल के अंदर अम्ल अथवा क्षारक को बाहर से क्या करेंगे, मिलाएंगे और लगातार इसे हिलाते रहना चाहिए, क्योंकि ये प्रक्रिया अत्यंत ही ऊष्माक्षेपी है। कैसी है? अत्यंत ही ऊष्माक्षेपी है, यानी इस अभिक्रिया के दौरान बहुत अधिक मात्रा में ऊष्मा क्या होती है, बाहर निकलती है। तो ऐसी स्थिति में अगर आप ध्यान नहीं रखोगे तो नुकसान होने की ज़्यादा संभावना बनी रहती है। आया समझ में? अगली, अगले टॉपिक की बात करें हम तो सांद्र अम्ल में, कौन से अम्ल में? सांद्र अम्ल, यानी जिसमें अम्ल की मात्रा अधिक है, ठीक है। सांद्र अम्ल में जल मिलाने पर उत्पन्न हुई ऊष्मा के कारण मिश्रण आस्फलित होकर बाहर आ सकता है। यानी जब अम्ल बहुत ज़्यादा प्रबल है, यानी सांद्र है, ऐसी स्थिति में अगर आप जल उसमें बाहर से मिला रहे हो तो हो सकता है कि ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न होने के कारण जो मिश्रण है वो उस पात्र से बाहर आ जाए और आप क्या हो सकते हो, आप जल सकते हो, ठीक है, यानी आपको नुकसान हो सकता है। साथ ही अत्यधिक स्थानीय ताप के कारण कांच का पात्र भी टूट सकता है। और अगर जिस वातावरण में आप ये अभिक्रिया कर रहे हो उसके आसपास का भी वातावरण अगर गर्म है तो ऐसी स्थिति में ज़्यादा गर्म होने के कारण वो पात्र भी क्या हो सकता है, टूट सकता है और ज़्यादा नुकसान होने की संभावना हो सकती है। अतः आप कभी भी अम्ल अथवा क्षारक में बाहर से जल को नहीं मिलाओगे, ठीक है, बल्कि इसकी विपरीत प्रक्रिया करोगे कि हमेशा जल में अम्ल अथवा क्षारक को मिलाओगे और मिलाते समय क्या कर रहे होगे, इसे बार-बार हिलाते रहोगे। अगला लिखा गया है, जल को अम्ल में डालने से दो स्थिति संभव है। पहला, मिश्रण आस्फलित होकर बाहर आ सकता है, ठीक है, यानी मिश्रण से ज्यादा उष्मा बाहर आने के कारण मिश्रण क्या हो सकता है, उबल कर उस पात्र से बाहर आ सकता है। और दूसरा है, स्थानीय ताप के कारण कांच का पात्र टूट सकता है। ये दोनों स्थितियां संभव है और इन दोनों स्थितियों में ज्यादा नुकसान अथवा आपको हानि पहुंचने की क्या आती है, संभावना बनी रहती है। तो इस स्थिति में आप ध्यान रखोगे कि आप जब भी अम्ल अथवा क्षारक में जल को मिला रहे हो, इस दौरान विशेष सावधानी बरतोगे, ठीक है। आगे हम बात कर रहे हैं वो है, अभी तक हमने जितनी भी रासायनिक गुणधर्म पढ़े हैं उन रासायनिक गुणधर्मों की एक बार हम संक्षिप्त में व्याख्या कर लेते हैं कि अम्ल की अभिक्रिया। सबसे पहले हमने अम्ल की धातु के साथ अभिक्रिया पढ़ी थी। अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस का क्या करते हैं, उत्सर्जन करते हैं, यानी इस दौरान हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। दूसरा हमने पढ़ा था अम्ल की धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो जब अम्ल धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण करते हैं। ठीक है, तीसरी हमने पढ़ी थी धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो जब अम्ल धातु बार धातु कार्बोनेट के साथ भी अभिक्रिया करते हैं तो इस दौरान वो लवण CO2 और जल का निर्माण करते हैं। फिर हमने पढ़ा था धात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया। तो जब अम्ल धात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण और जल का निर्माण करते हैं। ठीक है, वही क्षारक के साथ अम्ल लवण और जल का निर्माण करते हैं। तो ये सभी अम्लों के रासायनिक गुणधर्म थे कि अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करने पर लवण और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, अम्ल धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करने पर लवण CO2 और जल का निर्माण करते हैं, वही अम्ल क्षारक के साथ अभिक्रिया करने पर लवण और जल का निर्माण करते हैं, अम्ल धातु कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करने पर लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण करते हैं, और अम्ल धात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करने पर लवण और जल का निर्माण करते हैं। उम्मीद करता हूं अम्लों के सारे रासायनिक गुणधर्म आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आगे हम बात कर रहे हैं वो है क्षारक की अभिक्रिया, मतलब क्षारक के रासायनिक गुणधर्म। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था क्षारक की धातु के साथ अभिक्रिया। तो धातु के साथ अभिक्रिया होने पर ये लवण और हाइड्रोजन गैस का निर्माण करते हैं। फिर अधात्विक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करने पर ये लवण और जल का निर्माण करते हैं। वही क्षारक धातु बाइकार्बोनेट और धातु कार्बोनेट के साथ किसी भी प्रकार की अभिक्रिया नहीं करते। वही जब क्षारक अम्ल के साथ अभिक्रिया करते हैं तो लवण और जल का निर्माण करते हैं। तो ये हमने क्षारक के सभी रासायनिक गुणधर्मों की अच्छे से व्याख्या कर ली है। तो आगे हम बात कर रहे हैं अम्लों व क्षारकों में समानताएं, कि इन दोनों में क्या-क्या समानताएं होती है। तो सभी अम्ल यानी अम्लों की अगर हम बात करें तो सभी अम्ल H प्लस आयन ही उत्पन्न करते हैं, चाहे वो प्रबल अम्ल हो, चाहे दुर्बल अम्ल हो, चाहे सांद्र अम्ल हो, चाहे तनु अम्ल हो। किसी भी प्रकार का अगर कोई अम्लीय पदार्थ है तो वो जलीय विलयन में हमेशा H प्लस आयन क्या करेगा, उत्पन्न करेगा।
वही क्षारक कोई भी हो, चाहे वो प्रबल क्षारक हो, दुर्बल क्षारक हो, सांद्र हो अथवा तनु हो, सभी क्षारक जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन यानी OH माइनस आयन क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं। ठीक है, इसके अलावा हमने पढ़ा था कि जब कोई अम्ल अथवा क्षारक जल में मिलाया जाता है तो ये क्या हो जाते हैं, तनुकृत हो जाते हैं। जब अम्ल अथवा क्षारक को जल में मिलाया जाता है तो वो कैसे होते हैं, तनुकृत। तनुकृत का मतलब है कि उनमें अम्ल अथवा क्षारक की मात्रा में कमी हो जाती है और जल की मात्रा में बढ़ोतरी हो जाती है। ठीक है, इस कारण से अब उनकी प्रकृति पहले जितनी प्रबल नहीं होती, क्योंकि जल में मिलाने पर आयन की सांद्रता यानी एच थ्री ओ प्लस अथवा ओ एच माइनस में प्रति इकाई आयतन में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। क्योंकि जब आप अम्ल अथवा क्षारक को जल में मिला रहे हो तो उसमें मौजूद जो हाइड्रोनियम आयन और जो हाइड्रोक्साइड आयन है, जब उनको भाई आप जल में मिलाओगे तो विलयन की मात्रा में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी, जिसके कारण उनकी सांद्रता में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। और जब इनकी सांद्रता में कमी हो जाएगी तो वो पहले की तुलना में कैसे हो जाएंगे, सांद्र की तुलना में तनु विलयन के रूप में बदल जाएंगे। आया समझ में? तो आज का हमारा जो पार्ट वन था उसको हमने अच्छे से चर्चा कर ली है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं। अगली क्लास में हम इसके आगे के टॉपिक को कवर करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास में जो भी हमने टॉपिक पढ़े हैं, जिसमें हमने अम्ल, क्षारक की विशेषताएं, लवण, लवण के प्रकार और अम्ल और क्षारकों के रासायनिक गुण धर्मों की चर्चाएं की है। तो अगर आपको क्लास पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।